अगर फ्रेंड्स आपके पास है टेक्नो का स्पार्क 10 और आपको उस फोन में ringtone setting करना है, आप ringtone को चेंज करना चाहते हैं, डाउनलोड किए उसको लगाना चाहते हैं, इस तरह की कोई भी सेटिंग अगर आपको करनी है तो इस वीडियो के अंदर आप जानने वाले हैं कैसे आप उसको सेट कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले आपको फोन की सेटिंग में जाना होगा। यहाँ से स्क्रॉल डाउन करने पे आपको साउंड एंड वाइब्रेशन का एक ऑप्शन दिखेगा, आप यहाँ क्लिक कीजिए। जिसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे वो सभी नोटिफिकेशन साउंड वगैरह और जितने भी वॉल्यूम रहते हैं इस फोन के वो कंट्रोल करने का अपने हिसाब से सिलेक्शन मिल जाता है। अब जैसे कि मीडिया वॉल्यूम कितना रखना चाहते हैं क्लिक करके कर सकते हैं। दूसरा वॉल्यूम आपको अलार्म का मिलेगा, थर्ड आपका ringtone का रहता है और फोर्थ आपका नोटिफिकेशन का। इनको अपने हिसाब से आप रख सकते हो। अगर आपको इस फोन में ringtone setting करना है, ringtone को चेंज करना है तो सिम वन के लिए सिम वन पर आप सेलेक्ट कीजिए। अगर सिम वन की चेंज करना चाहते हैं तो जितने भी फोन की ringtone है वो यहाँ पे आप देख सकते हो। इनमें से आप चाहें तो इनमें से सेट कर सकते हो। अगर कोई डाउनलोड किया हुआ है आपने ringtone तो आप उसको भी सेट कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करके देखने को मिलेगा ऐड ringtone का ऑप्शन। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे फ्रेंड्स इस तरह से इंटरफेस आपके सामने दिखेगा। अब आपको यहाँ देखने को मिलेंगे राइट हैंड साइड में थ्री लाइन, इन पर क्लिक करके आपको अपने फोन के अंदर चले जाना है। अगर फोन में है तो, अगर मेमोरी कार्ड पड़ा हुआ है तो आपको उस पर क्लिक करना है। इस तरह से आप क्या करना है, उस फोल्डर के अंदर चले जाइए फ्रेंड जहां पे आपने उसको सेव करके रखा हुआ है। अगर जैसे कि डाउनलोड किया है तो सिंपल डाउनलोड में होगा वो आपका, तो डाउनलोड में जाइए। इस तरह से यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। मेरे फोन में इसलिए अवेलेबल नहीं है क्योंकि मेरे फोन में कुछ है नहीं, अभी खाली है, इसलिए यहाँ पे कुछ शो नहीं हो रहा है। तो सिंपल क्या करना है, जो भी ringtone आपकी है उस पर इस तरह से क्लिक करके आपको यहाँ से वापस आ जाना होगा। तो यहाँ जो लिस्ट आपको देखने को मिल रही है यहाँ पे वो ऐड हो जाएगी आपकी ringtone जो भी आपने फाइल से लिए। तो यहाँ सर्च करके आप देख सकते हो, जैसे आपको मिले तो इस तरह से क्लिक करके आपको वापस चले जाना होगा। तो ये फाइल से आपकी सेट हो जाएगी। सेम इसी तरह से सिम टू की आप ringtone को बदल सकते हैं, नोटिफिकेशन साउंड को भी आप चाहें तो चेंज कर सकते हैं, अलार्म टोन को भी बदल सकते हैं। और नीचे की ओर आपको कुछ और भी सेटिंग्स मिल जाएंगी, जैसे कि आपको इंक्रीजिंग इनकमिंग कॉल्स का एक फीचर मिल जाता है। इसको ऑन करने पे आपके फोन पर कोई भी कॉल्स वगैरह आई तो आपका फोन पहले हल्की बोलेगा रिंग के लिए, फिर लाउड लाउड वो होती जाएगी। तो इस तरह से आप इस फीचर को ऑन करके इसका यूज कर सकते हैं। इसके अलावा आपको वाइब्रेट किस हिसाब की रखना है आप उसको भी सिलेक्शन कर सकते हैं, यहाँ पे वो भी ऑप्शन आपके सामने रहेंगे। इसके अलावा आप चाहते हैं आपके फोन पे कॉल आए तो आपका फोन वाइब्रेट भी होना चाहिए, तो आप इसको यहाँ से क्लिक करके ओके कर लीजिए। अब आपके फोन पे कॉल आएगी तो फोन वाइब्रेट भी होगा और आपका फोन रिंग भी होगा। तो इस तरह से आप इसको भी ऑन कर सकते हैं। एडवांस ऑप्शन पर क्लिक करके आपको अदर साउंड की सेटिंग मिल जाती है, जैसे कि डायल पैड की जो टून होती है उसको आप बंद करना चाहते हैं तो आप क्लिक कर दीजिए, बंद हो जाएगी वो। नंबर को डायल करेंगे आप कोई भी टून सुनाई नहीं देगी। स्क्रीन लॉक होते समय साउंड ऑन होना चाहिए तो इस फीचर को ऑन करके आप इसका यूज कर सकते हैं। चार्जिंग साउंड को आप यहाँ से बंद कर सकते हैं। टच साउंड को ऑन करना चाहते हैं तो इस फीचर को ऑन करा के आप उसको भी ऑन कर पाएंगे। तो इस तरह से फ्रेंड्स आपको टोटल ये ringtone setting इस तरह से मिलती है इस फोन के अंदर, जिनको अपने हिसाब से आप सेट कर सकते हैं। आशा करते हैं फ्रेंड्स आपको वीडियो काफी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें।